सांप और गज, एक बार एक लोहार की दुकान में सांप घुस गया, वहाँ एक लोहे का गज पढ़ा हुआ था, बीच में पढ़े लोहे के गज को देखकर सांप को ख्रोधा गया, तुम मेरे रास्ते का रो रहा हो, कहकर ख्रोधित सांप नाहक उस गज को कातने लगा, इसका नुक्सान जरूर होगा गज की बातों से सांप को और भी गुस्सा आ गया और उसने गज को इतनी जोर से काटना शुरू कर दिया कि सांप के दांग तूट कर गिर गए और उसका मूँ खून से लगपत हो गया पर्त, लापर वाही और नाहक गुस्सा स्वयम को हानी पहुचाती है